सीहोर जिले के रहटी थाना पुलिस ने सौने चांदी के जेवरात रखे बैग की चोरी का परदा फाश किया है मुख्बिर की सूचना पर पुलिस ने कारवाई करते हुए आउरूपी चोर को हिरासत में लेकर पूछ ताच की है जिसके बाद पुलिस ने आरूपी के पास से चोरी की सौने के गहने समेत तीन लाक रूपी से अधिक अभूशन बरामत किये हैं पुलिस मामले की आग़िक कारवाई कर रही है दरसल बुधनी के एक रेश्ट हाउस के पास पुलित के जेबरात रखे बैग अग्यात बेक्ती ने चोरी कर लिये थी जिसके फरियाद पुलित ने इस थानी रहे की पुलिस थानी में दर्जु करवाई थी जिसके बाद पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए जाच की मुख्बिर की सूचना पर राहुल यादव को गरिफतार किया है जिसके पास से पुलिस ने जेबरात रखे बैग को वरामत किया है पुलिस अधिक्षक ने इस सफलता पर इनाम दिये जाने की घोशना भी की है गटनगर में इस प्रकार है कि दिनांक 5 जुलाई 2022 को भुपाल के निवासी है एक अजीत पवारी अपनी परिवास से शादी के लिए जा रहे थे रास्ते में देलवाडी में इन्होंने रेपोर्ट कराई थी कि इनका सामान चोड़ी हो गया था तो घटना की हंभीता को देखते हुए रेपोर्ट लिखी गई थी और चूंकि चूरी किया हुआ मस्रूटा काफी जादा था इसलिए परिष्टर दिकारियों से लगाता है निरेशन प्राप किया गया थी अभी कुछ दिनों पहले सूचना मिनी थी कि आरूपी राहुल यादव है इसके पास माल के प्राप्पन की जान पहले ही किसी दर की तलाशी लिए और उपी दोर अपना गुना कभू ही किया गया